नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख और आप देख रहे हैं capital tv की स्पेशल स्टोरी। यूपी के बाद महाराष्ट्र में लोकसभा की सबसे ज्यादा सीटें हैं। राज्य की 48 सीटों को लेकर बीजेपी ने जो बिसात बिछाई है उसे उसमें लगातार कामयाबी मिल रही है और विपक्ष इस बिसात या कहें इस जाल में पूरी तरह से उलझ गया है। वहीं विपक्ष की हर चाल उल्टी पड़ रही है। कांग्रेस के सभी बड़े नेता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। वहां पार्टी को चुनाव लड़ने के लिए भी उम्मीदवारों का अकाल पड़ गया है। तो उद्धव की शिवसेना पहले ही शिंदे के नाम हो चुकी है। वहीं एनसीपी अब पूरी तरह से ठिकाने लग चुकी है। यानी बीजेपी ने महाराष्ट्र में अपनी राह के सभी कांटों को अपनी राजनीतिक सूझबूझ से पूरी तरह से निपटा दिया है। यानी 2024 लोकसभा चुनाव के साथ-साथ बीजेपी ने महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में भी अपनी सत्ता बरकरार रखने के लिए राजनीति के चाणक्य यानी मराठा राजनीति के चाणक्य शरद पवार को पूरी तरह से साइडलाइन कर दिया है। महाराष्ट्र एनसीपी विधायकों की अयोग्यता मामले में विधानसभा अध्यक्ष rahul narvekar ने अजीत पवार गुट को ही असली एनसीपी माना है। एनसीपी विधायकों की अयोग्यता पर हुआ बड़ा फैसला। विधानसभा अध्यक्ष ने भी माना अजीत पवार गुट ही है असली एनसीपी। एमवीए के बड़े नेता शरद पवार को लगा जोरदार झटका। एनसीपी विधायकों की अयोग्यता के मामले में अजीत गुट की बड़ी जीत। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी विधायकों की अयोग्यता के मामले में शरद पवार गुट को करारा झटका लगा है। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष rahul narvekar ने अजीत गुट के सभी विधायकों की अयोग्यता को चुनौती को जो खारिज कर दिया है। narvekar ने पवार गुट की तरफ से दाखिल की गई याचिकाएं रद्द करते हुए कहा कि संख्या बल के हिसाब से अजीत पवार की अगुवाई वाला गुट ही असली एनसीपी है। यानी narvekar ने कहा है कि 29 जून तक शरद पवार के नेतृत्व पर कोई सवाल नहीं था। उन्होंने ये भी कहा कि पार्टी 30 जून 2023 विभाजित हुई थी और narvekar ने कहा कि अजीत गुट के सभी विधायक योग्य हैं, कोई भी विधायक अयोग्य नहीं है। ये फैसला अजीत पवार गुट के लिए बड़ी राहत माना जा रहा है। शरद पवार गुट की तरफ से अजीत पवार समेत सभी 9 विधायकों को अयोग्य ठहराने की मांग की गई थी। अध्यक्ष rahul narvekar ने अजीत पवार गुट के सभी विधायकों को योग्य माना है। इस मामले की सुनवाई करते हुए अध्यक्ष rahul narvekar ने माना कि अजीत पवार गुट के जो 41 विधायक हैं उनका समर्थन है, इसलिए असली एनसीपी अजीत पवार गुट को ही माना जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एनसीपी विधायकों की अयोग्यता पर फैसला लेने की आखिरी तारीख 15 फरवरी तय की गई थी, जिसकी मियाद गुरुवार को खत्म हो गई। इसे ही ध्यान में रखते हुए विधानसभा अध्यक्ष rahul narvekar ने फैसला सुनाया। उन्होंने शरद पवार गुट की तरफ से दायर की गई सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया। स्पीकर rahul narvekar ने कहा कि पार्टी संविधान के अनुसार एनसीपी वर्किंग कमेटी सर्वोच्च संस्था है, इसमें 16 स्थायी सदस्य हैं, लेकिन पार्टी का संविधान स्थायी सदस्यों को इजाजत नहीं देता। हमें नेतृत्व संरचना, पार्टी संविधान और विधायकी की ताकत को देखकर यह तय करना होगा कि पार्टी किसकी है। पार्टी संविधान और नेतृत्व संरचना में कोई स्पष्टता नहीं है। संविधान में लिखा है कि महत्वपूर्ण निर्णय अध्यक्ष लेंगे। अध्यक्ष कौन होगा ये तय नहीं कर सकता। विधायकों की संख्या बल ये तय करने का अधिकार रखती है। इकतालीस विधायक अजीत पवार गुट के समर्थन में हैं। ऐसे में असली एनसीपी अजीत पवार गुट ही है। विधानसभा स्पीकर rahul narvekar ने कहा कि विधायकों ने पार्टी के विरोध में कुछ नहीं किया। शरद पवार के दिल से नहीं चलना मतलब ये नहीं है कि विधायकों के कृत्य कदम पार्टी विरोधी हैं। पार्टी के अंदर की नाराजगी का मतलब ये नहीं है कि विधानमंडल की नाराजगी है। पार्टी में मतभेद होता है, लेकिन विधायकों ने पार्टी नहीं छोड़ी। पार्टी का मतभेद मतलब ये नहीं कि कानूनी उल्लंघन हुआ है। एनसीपी विधायकों की अयोग्यता पर फैसला पढ़ते हुए विधानसभा अध्यक्ष rahul narvekar ने यह भी कहा कि फैसले के लिए मुझे उस आधार को लेना होगा जो शिवसेना के विधायकों की अयोग्यता पर फैसला सुनाते वक्त लिया था। दरअसल पार्टी के संविधान में लिखा है कि महत्वपूर्ण निर्णय अध्यक्ष लेंगे। दोनों गुटों का दावा है कि हमारे पास बहुमत है, जबकि उनतीस जून तक शरद पवार की अध्यक्षता पद पर कोई चैलेंज नहीं था। तीस जून को दो लोगों ने दावा कर दिया। दोनों का मानना है कि अध्यक्ष पद का चुनाव संविधान के हिसाब से नहीं हुआ। दोनों गुटों की तरफ से अयोग्यता याचिकाएं भी दायर की गई। आपको बता दें कि यह मामला है क्या। दरअसल अजीत पवार विधायकों के एक गुट के साथ महाराष्ट्र सरकार में शामिल हो गए थे। इसके बाद शरद पवार गुट और अजीत पवार गुट ने एक दूसरे के खिलाफ विधायकों को अयोग्य ठहराने की याचिका दायर की थी। अध्यक्ष rahul narvekar के सामने इनकी सुनवाई पूरी हुई। इससे पहले चुनाव आयोग ने अजीत पवार गुट को असली एनसीपी मानकर शरद पवार को बड़ा झटका दिया था। इस फैसले के बाद पार्टी के नाम और सिंबल पर अजीत पवार गुट का कब्जा है। फैसले में चुनाव आयोग ने कहा था कि शरद पवार गुट के संगठनात्मक बहुमत होने के दावे में गंभीर विसंगतियां भी मिली हैं। इसके बाद विधानसभा स्पीकर rahul narvekar ने सुप्रीम कोर्ट में एनसीपी विधायकों की अयोग्यता को लेकर तीन हफ्ते का वक्त जो था वो मांगा गया था। हालांकि अभिषेक मनु सिंघवी ने आपत्ति जताई और दलील दी कि सिर्फ एक हफ्ते की मोहलत दी जानी चाहिए। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए जो समय सीमा थी उसे पंद्रह फरवरी तक बढ़ा दिया था। कोर्ट ने पहले rahul narvekar को एनसीपी विधायक अयोग्यता मामले पर इकतीस जनवरी तक फैसला करने का आदेश दिया था। अब इसको लेकर शरद पवार गुट के नेता जितेंद्र आव्हाड की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। उन्होंने एक्स पर पोस्ट साझा करते हुए लिखा है, विधानसभा अध्यक्ष ने कहा है कि वो दसवीं अनुसूची को बहुरूप दर्शक के माध्यम से देखते हैं, जहां गठबंधन बनते या बिगड़ते हैं। उन्होंने कहा कि ये राजनीति है, सभी कार्यों या आचरण को दल बदल नहीं माना जा सकता। महाराष्ट्र में एक नए राजनीतिक दर्शन का जन्म हुआ है जो कानून से ऊपर है। महाराष्ट्र की राजनीति के लिहाज से देखें तो शरद पवार दो हज़ार उन्नीस में महाविकास आघाड़ी यानी एमवीए के आर्किटेक्ट बने थे। अब उनकी हैसियत कांग्रेस के साथ साथ उद्धव ठाकरे से भी कमजोर नजर आ रही है। उद्धव ठाकरे के सामने वो चुनौती नहीं है जो मुश्किल अब शरद पवार के सामने खड़ी है। शरद पवार को चुनाव आयोग के साथ साथ अब विधानसभा स्पीकर ने भी झटका दे दिया है। अब उन्हें अपनी नई पार्टी को खड़ा करने में ज्यादा मेहनत करनी होगी और ऊपर से लोकसभा चुनाव सिर पर है। इस मामले में उद्धव ठाकरे शरद पवार से काफी आगे हैं। उन्होंने पार्टी में फूट के बाद आने वाले फैसले से पहले ही नई पार्टी बना ली थी। उद्धव ठाकरे संगठन के मोर्चे पर भी काम कर चुके हैं। ऐसे में लोकसभा चुनावों और महाराष्ट्र विधानसभा स्पीकर rahul narvekar के फैसले से ही शरद पवार को दोहरा झटका लग चुका है। महाराष्ट्र की राजनीतिक हलकों में शरद पवार को लेकर बड़ी चर्चा। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस में लौटने की लग रही हैं अटकलें। पवार अपनी अगुवाई वाले धड़े का कांग्रेस में कर सकते हैं विलय। जून 1999 में पवार ने कांग्रेस से अलग होकर बनाई थी एनसीपी। 2024 लोकसभा चुनावों से पहले क्या शरद पवार कांग्रेस में घर वापसी करेंगे? चुनाव आयोग में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी पर अधिकार की लड़ाई हारने और महाराष्ट्र में बदले राजनीतिक समीकरणों को लेकर तरह-तरह की चर्चाएं जोर पकड़ रही हैं। इनमें कहा जा रहा है कि शरद पवार 24 साल बाद घर वापसी का फैसला ले सकते हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी पर भतीजे अजीत पवार का अधिकार होने के बाद पवार अपने जीवन की सबसे मुश्किल राजनीतिक लड़ाई और चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। पवार ने अपने गुट के लिए अस्थायी तौर पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद चंद्र पवार नाम लिया है। शरद पवार ने कांग्रेस से काफी नेताओं के साथ अलग होकर 10 जून 1999 को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का गठन किया था। महाराष्ट्र में 2024 का साल काफी अहम है। साल की शुरुआत में लोकसभा चुनाव हैं तो साल के आखिर में विधानसभा चुनाव होंगे। शरद पवार अभी अपने गुट के साथ महाविकास आघाड़ी में हैं। महाराष्ट्र में एमवीए को उन्हीं ने बनाया था, लेकिन भतीजे अजीत पवार की बगावत के बाद शरद पवार काफी कमजोर पड़ गए हैं। चुनाव आयोग के फैसले के साथ राजनीतिक हलकों में चर्चा हो रही है कि शरद पवार घर वापसी जैसा बड़ा ऐलान कर सकते हैं। पवार कांग्रेस से जरूर अलग हुए थे, लेकिन उनकी अगुवाई वाली एनसीपी शुरुआत से ही यूपीए का हिस्सा रही है। पिछले साल मार्च में एनसीपी बटी नहीं थी, तब पार्टी की तरफ से शरद पवार का नाम यूपीए चीफ के तौर पर प्रपोज किया गया था। एनसीपी की युवा शाखा ने इस संबंध में तब एक प्रस्ताव भी पास किया था। राजनीतिक हलकों में शरद पवार की घर वापसी के पीछे महाराष्ट्र के मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य का हवाला दिया जा रहा है। इसमें दलील दी जा रही कि नई पार्टी और नए चुनाव चिन्ह के साथ लोकसभा चुनाव में उतरना पार्टी के लिए आसान नहीं होगा। ऐसे में जब अगले महीने के मध्य में चुनावों की घोषणा की उम्मीद की जा रही है, ये भी चर्चा है कि महाराष्ट्र में चुनाव शुरुआती चरणों में हो सकता है। ये भी कहा जा रहा है कि कांग्रेस में घर वापसी का फैसला शरद पवार को लेना है। पिछले कुछ महीनों पर नजर डालें तो महाविकास आघाड़ी में शरद पवार के कमजोर पड़ने के बाद भी कांग्रेस की तरफ से उन्हें पूरा सम्मान दिया गया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी और राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की मुलाकात में यह संदेश निकलकर सामने आया है। राजनीतिक हलकों में पवार की घर वापसी की कयासबाजी पर समर्थकों ने बधाई देने का सिलसिला भी शुरू कर दिया।
अगर पवार लोकसभा चुनावों से पहले फैसला नहीं लेते हैं तो फिर विधानसभा चुनावों से पहले उन्हें घर वापसी का फैसला लेना पड़ सकता है। वहीं उनकी बेटी सुप्रिया सुले ने कांग्रेस में पार्टी के विलय को लेकर कहा है कि यह गलत खबर है। इसके साथ ही पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि एनसीपी विलय की खबरों में कोई सच्चाई नहीं है। हम अलग चुनाव चिन्ह के साथ लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। हम महाविकास आघाड़ी में एनसीपी के तौर पर लड़ेंगे। वहीं सांसद अमोल कोल्हे ने कहा है कि एनसीपी शरद पवार गुट के कांग्रेस पार्टी में विलय को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई है। आपको बता दें कि शरद पवार ने कांग्रेस से निकलने के बाद साल 1999 में पूर्व लोकसभा स्पीकर दिवंगत पी संगमा और तारिक अनवर के साथ एनसीपी का गठन किया था। तो शरद पवार ने 24 साल पहले कांग्रेस से अलग होकर एनसीपी का गठन किया था और उस वक्त वो युवा अवस्था में थे, जिसके चलते वो मशक्कत कर अपनी पार्टी को महाराष्ट्र में स्थापित करने में कामयाब रहे। लेकिन अब उम्र के ऐसे पड़ाव पर जहां 24 साल पहले की तरह मेहनत कर सकते हैं और ना ही उस तरह की लोकप्रियता उनकी बची है। अजीत पवार ने एनसीपी के बड़े धड़े को अपने साथ मिलाकर पार्टी पर अपना कब्जा जमा लिया है। इतना ही नहीं, बीजेपी के साथ हाथ मिलाकर अजीत पवार जो है वो डिप्टी सीएम बन गए हैं, यानी सारी ताकत इस वक्त अजीत पवार गुट के पास है और महाराष्ट्र में शरद पवार जो हैं वो हाशिए या बैकफुट पर आ चुके हैं। ऐसे में उनके सामने बीजेपी को चुनौती देना बड़ी चुनौती, यहाँ पर कहें कि बड़ा संकट जो है वो खड़ा हो रहा है। तो ये थी हमारी स्पेशल स्टोरी। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।